हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे हैं Jambu सीरीज़ की कॉमिक्स Jambu aur Zingara। इसका पहला पेज आप देख सकते हैं दोस्तों, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। चलिए शुरू करते हैं बिना समय गंवाए। हिंद महासागर के गर्भ में मंडराती पनडुब्बी शार्क का चालक कक्ष। अचानक, अरे यह क्या है कैप्टन? क्या बात है मिस्टर सतीश? टीवी स्क्रीन पर नज़र पड़ते ही कैप्टन उछल पड़ा। समुद्र में तैरती चट्टान, समुद्र में यहाँ वहाँ निकली चट्टानों तो सुनी है, मगर तैरती हुई यह चट्टानें? वह चट्टान नहीं है कैप्टन, वह कोई जीव है। समुद्र में खड़ा हो गया है वह। ओ माई गॉड, यह तो हमारी पनडुब्बी शार्क की ओर बढ़ रहा है। करीब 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 सौ फुट ऊंचाई, ऊँचा होगा यह। उस, उसे वहीं रोकना होगा जैकी, उसे टारगेट कर लो, तारपीडर, तारपीडो चलाओ। तारपीडो समुद्र में भीतर, समुद्र में मार करने वाला गोला। ब्रुम, बुसुम, बड़ा। वह तो हिला तक नहीं। एक साथ कई फायर करो, परखच्चे उड़ा दो उसके। क्विक। समुद्र का वह इलाका भीषण गोलाबारी से गूंज उठा। शार्क से आपातकालीन मैसेज प्रसारित हुआ। गश्ती पनडुब्बी शार्क खतरे में। लगभग सौ फुट ऊँचा विशालकाय जीव पनडुब्बी के रास्ते में तारपीडो का हमला बेअसर। वो अरे, उसने हाथ बढ़ाकर हमारी पनडुब्बी को गेंद की तरह जकड़ लिया है। कड़ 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 कड़, उसने पनडुब्बी को ओ हेल्प, पिक पिक पिक, टूं टूं। उस घटना के कुछ ही दिन पश्चात पहली बार उस विशाल जीव को शार्क के चालक दल ने ही देखा था Jambu. उसके बाद जो भी खोजी दस्ता उस जीव की तलाश में उस एरिया में गया वह जीवित वापस नहीं लौटा। सैकड़ों जवान मर चुके हैं। कोई कोई जहाज़, कई जहाज़ नष्ट कर डाले हैं Zingara ने। Zingara? हाँ बंटी, वैज्ञानिकों ने पहचान के लिए उसे Zingara नाम दिया है। Jambu, आज तक Zingara ने समुद्री सीमा में रहकर ही तबाही मचाई है, किंतु जिस दिन वो समुद्र राक्षस समुद्र से निकलकर शहर में प्रवेश कर गया तो हाहाकार मचा देगा। मैं चाहता हूं कि वो मनहूस दिन आने से पहले तुम Zingara को समुद्र में ही जाकर समाप्त कर डालो। अगले दिन उपग्रह अनुसंधानशाला से संबंधित उपग्रह तुलसी से कुछ चित्र प्रसारित हुए। Zingara, Zingara, Zingara. वैज्ञानिक चौंक पड़े। Zingara बाहर आ रहा है, उसका रुख शहर की तरफ़ है। उफ नहीं, शहर, अगर यह शहर में प्रवेश कर गया तो शहर में भूचाल आ जाएगा। इसे रोकना होगा हर कीमत पर। लड़ाकू विमान उड़ चले Zingara की ओर। Zingara को नेस्त नाबूद कर दो। अटैक, शू शू, बड़ाम बड़ाम बड़ाम, गर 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 गर, शू, ब्रुम ब्रुम बड़ाम। लेकिन आश्चर्य, लड़ाकू विमानों की भीषण गोलाबारी का भी Zingara पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। एक और भीषण हमले के लिए लड़ाकू लड़ाकू Zingara की तरफ़ बढ़े, लेकिन हुस बड़ा Zingara ने हमारे दो लड़ाकू विमान नष्ट कर डाले। वह किनारे की तरफ़ बढ़ रहा है। अब शहर को तबाही से कोई नहीं बचा सकता। उस भयानक विनाश ने शहर का रुख रुख कर लिया है। Jambu, इस मुसीबत से हमें Jambu बचा सकता है। उधर Jambu बंटी के साथ कार में उड़ा जा रहा था। Jambu, अगर Zingara शहर में घुस गया तो क्या होगा? मैं मैं साले को रसमलाई की तरह जीप पर रखकर गड़क कर जाऊँगा। मज़ाक मत करो Jambu, यह बड़ा गंभीर मामला है। तो फिर सुनो बंटी, मैं उसे समुद्र में ही ढूंढकर खत्म करने की चेष्टा करूँगा। उधर साक्षात तबाही ने शहर की सबसे व्यस्त सड़क पर अपना पाँव बढ़ा दिया था। घर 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 Zingara Zingara, भागो, Zingara आ गया, Zingara आ गया। Zingara के नाम का आतंक, Zingara की तबाही शुरू। कड़ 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 कड़, आ। Zingara अपने रास्ते में रुकावट बर्दाश्त नहीं करता। भड़ाक। विद्युत की नंगी तारों को उसने धागे की तरह तोड़ मरोड़ डाला। कड़ाक कड़ाक कड़ाक। तभी उफ, Jambu Zingara ने शहर में घुसकर तबाही मचा दी है। तू घबरा मत बंटी, मैं अभी इसे गुब्बारे की तरह फोड़ डालूँगा। कार से निकलकर Jambu rocket बना उड़ चला। जूम। उसी क्षण कई पुलिस जीप के साथ चीफ सक्सेना की कार वहाँ पहुँच गए, पहुंचकर रुकी। बंटी, सक्सेना अंकल? Jambu कहाँ है बंटी? Jambu ने Zingara की खाल में भूसा भरकर उसे अजायब घर में रखने का प्लान बनाया है चीफ अंकल। वो रहा Jambu, हैं। एक कुतुब मीनार दिल्ली में है, दूसरी इस शहर के अजायब घर में खड़ी करूँगा। ले संभल Jambu का सुपर सोनिक घुसा। ओह, कोई असर नहीं हुआ। फिकर नॉट गर। यह ले Jambu का रॉकेट की गर फर। ओह, यह तो आग भी उगलता है। अंकल, अगर Jambu उसे रोकने में असफल हो गया तो गजब हो जाएगा। Jambu उसे खत्म करने का हर संभव प्रयास कर रहा था। तड़ मेरी सुपर एटॉमिक रेंज इसकी जिस्म को तरबूजे की तरह फोड़ डालेगी। गर सू इस पर इस बार भी कोई असर नहीं। जिंग, Zingara तबाही मचाता आगे बढ़ता बढ़ रहा था। भागो, बचाओ, Zingara उधर रेलवे पुल की ओर बढ़ रहा है। Jambu ने घातक हमला किया। सू गर भड़ाक। ओह, अबे कुतुब मीनार के ताऊ, मैं ये, ये ताऊ यह क्या किया, फिर गिरा दी इमारत। अब म्यूनसिपालिटी वाले नहीं छोड़ेंगे तुम्हें। यह तो पूरे शहर को कचरे की पेटी बना देगा। कैसे रोकूं इसे? मेरा कोई भी वार नहीं चल रहा इस पर। उसे रोकना तो होगा ही, वरना यह रेल पटरी घर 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 अंकल, रेल आ रही है अंकल। ओह उफ, अगर Zingara ने आगे बढ़कर उफ, अब उस रेल को दुर्घटनाग्रस्त होने से कोई नहीं रोक सकता।
हज़ारों यात्री मारे जाएँगे, अंकल। Jambu, बंटी, मैं, उफ। हताश बंटी क्रोध से विफर उठा। Zingara कमीने, बंटी, क्या करने जा रहे हो? मुझे छोड़ दो अंकल, मैं जीप से Zingara को टक टकरा कर उसके चिथड़े उड़ा दूँगा। पागल हो गए हो तू, इस खिलौने से उड़ाएगा तू उसके चिथड़े? उफ तो क्या करूँ मैं? रेलवे के ड्राइवर इस आकस्मिक संकट को देखकर पत्थर की मूर्ति बन गया। कर कर कर। रेलवे ट्रेन के निकट वह विशाल जीव खतरा। Zingara ने आग उगली। फिर अरे, चौंक पड़ा Jambu. आग उगलते समय उसके अंदर से कैसी घरघराहट निकली थी। कहीं यह कोई मशीन तो नहीं नहीं चली थी? आग पैदा करने के लिए जैसे लाइटर का मैकेनिज्म काम करता है, कहीं Zingara के अंदर भी तो। और अब Jambu के सोचने का ढंग बदल चुका था। उसकी आँखें कैमरा, ओ हाँ, इसके कान रिसीवर। अगर मैं इसकी आँखों पर प्रहार करूँ तो यह अंधा हो जाएगा। लेकिन उससे पहले ट्रेन की ट्रेन के यात्रियों को बचाने की एक चेष्टा, Jambu की आँखों से छूटी किरणें, कड़ाक, इंजन डब्बे से अलग हो गया। कू घर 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 घर। Zingara पटरी के ठीक सामने आ पहुँचा। ठीक इसी पल उसने, इसी पल देखने वालों के होश उड़ गए। कड़ाक, बंटी दहशत से चीख पड़ा, Jambu, उसने पुल ध्वस्त कर दिया है। उफ। Jambu रॉकेट की गति से Zingara की तरफ़ पलटा। धड़ाक। Jambu ने उसकी दोनों आँखें फोड़ डाली। इंजन उधर धड़धड़ाता चला जा रहा था। अगले ही पल उफ खौफनाक दृश्य सबकी आँखों के सामने था। वे घर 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 बड़ाम, वे मारा। ट्रेन के शेष डिब्बे ठीक दुर्घटना स्थल के सामने पहुंचकर रुक गए, जबकि Zingara कटे वृक्ष सा नीचे गिर पड़ा। तड़ाक, Zingara मर गया, अंकल मर गया Zingara. Jambu, आज तुमने अपने नाम की लाज रख ली, वह देखो, एक भी ट्रेन यात्री हताहत नहीं हुआ। उफ, Zingara वह पहला लोहे का जानवर है जिसने Jambu के मस्तिष्क को हिलाकर रख दिया। लोहे का जानवर? Zingara को देखने के लिए भीड़ उमड़ पड़ी थी। कैसा अजीबो गरीब जीव है, कितना विशालकाय। घायलों को एंबुलेंस के ज़रिए तुरंत अस्पताल ले जाया जाने लगा। पुलिस भीड़ को Zingara से दूर रखने में लगी थी। Zingara से दूर हट जाओ। Jambu की इलेक्ट्रॉनिक रेंज अब निष्क्रिय पड़े Zingara का पेट आसानी से काट रही थी। इसके पेट में कोई रहस्य दफन होगा। Zingara के पेट का एक बड़ा हिस्सा टूटकर बिखर गया। कड़ाक। तभी जुम, ओ नो, अरे मेरा शक यकीन में बदल रहा है। Zingara के पेट में बैठा कोई इसे कंट्रोल कर रहा था। मैं उसके पीछे जा रहा हूँ बंटी, अपना ट्रांसमीटर ऑन रखना। कान कौवे के मुरब्बे, तूने जो मेरी तूने जो खूनी खेल खेला है उसका हिसाब Jambu तेरे सिर पर तबला बजा कर लेगा। लेकिन पहले तेरा अता पता तो मालूम कर लूँ कि कौन से बिल का चूहा है तू। Jambu के मिसाइल यान से छूटे मिसाइलों से टकरा गया। अचानक Jambu चौंक पड़ा।
Fan missile. जुम, इसके पंखों, पंख मेरे जिस्म के आलू की तरह छील सकते हैं। Jambu के मस्तिष्क से निकली किरणें रड बनकर तेज़ी से घूमते पंखों में घुस गई। कड़ाक कड़ाक। सुम सुम, चमत्कृत हो उठा Jambu. वाह मेरे चिलगोजे, तेरे शैतानी दिमाग, वैज्ञानिक दिमाग का कायल हो गया है Jambu. और अब तुझे भी Jambu की शक्ति का एहसास कराना ज़रूरी है बेटा। कड़ा, भड़ाक भड़ाक। अब चूहे बिल, चूहे बिल्ली और चोर सिपाही का बहुत खेल हो गया। Jambu की निगाह टिक गई लोहे के उस टंकी पर। अगर उस लोहे की टंकी पर चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न कर दूँ तो? इस यान को बंटी की तरफ़ जाने जाने के लिए मजबूर करना हो, इस यान को टंकी की तरफ़ जाने के लिए मजबूर करना होगा। यान टंकी की तरफ़ मुड़ गया। टंकी के रूप में विशाल चुंबक ने उसे अपनी ओर खींचा। ब्राम, मैंने अब तेरे भागने के सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। हुड़कुचु हुड़क चुल्लू हुड़क चुल्लू, धप धम। भाग कहाँ ता, भागता कहाँ है कड़वे करेले? Zingara नाम के इस मशीन ने Jambu के नाक में दम कर दिया था। ओह, अब Jambu तेरा दम आलू बनाएगा। ठाक, आह, यह ले, ठाक, उफ। Jambu होश नहीं खोता, लेकिन जब उसे क्रोध आता है तो दुश्मनों की धज्जियाँ उड़ा देता है। तड़ाक, धुम, तड़ाक, ठाक। अब तेरी सारी हड्डियाँ बिना ढोल मजीरे के ही कीर्तन करेगी। तड़ाक। बोल बेटा, Zingara का क्या चक्कर है? कौन है तू? ओह, मेरा नाम डेमन है। Zingara का निर्माण मैंने एक चलती फिरती प्रयोगशाला के रूप में किया था। डॉक्टर भाभा के आविष्कार Jambu, यानी तुम्हें मैं अपने इस आविष्कार से मार देना चाहता था। मुझे उम्मीद थी कि इस बार तुम भी Zingara को परास्त नहीं कर पाओगे। तुमसे प्रेरित होकर ही Zingara की बॉडी मैंने शॉक प्रूफ धातु से बनाई थी, लेकिन ट्रेन के ज़बरदस्त धक्के ने Zingara का मैकेनिज्म तोड़ डाला। तड़ाक। तुमने Zingara को परास्त कर दिया Jambu, तुमने मेरी योजना के परखच्चे उड़ा दिए, लेकिन हा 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 हा, सोया हुआ Zingara अभी भी परास्त नहीं हुआ है, वो ज्वालामुखी है Jambu. Zingara की तबाही के साथ ही फरार होने से पूर्व मैंने उस ज्वालामुखी को जगाने का इंतज़ाम कर दिया था। कुछ ही देर में Zingara आग के गोले में बदल जाएगा। हा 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 हा। और उसके विकिरणों से आसपास के सभी लोग मौत के गोद में सो जाएँगे। नहीं Jambu, अगर पाँच मिनट में Zingara के अंदर जाकर उसका दिल क्षतिग्रस्त कर दिया जाए तो यह विस्फोट रुक सकता है और उसके लिए अब तुम्हारे पास समय भी तो नहीं रहा। हा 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 हा। मैं तुझे जान से मार डालूँगा कमीने। तड़ाक आई। Jambu ट्रांसमीटर पर चीख पड़ा। सक्सेना साहब, Zingara के पास से हट जाइए, Zingara बम की तरह फटने वाला है। क्या? Zingara को देखने का प्रयास करती भीड़ के कानों में यह सूचना बम के विस्फोट की तरह पड़ी। Zingara फटने फटने वाला है, भागो भागो। बंटी बंटी कहाँ गया?
सक्सेना का दिल उछलकर हलक में आ गया। बंटी, ओ माय गॉड! सक्सेना साहब भागिए, Jambu बंटी Zingara के अंदर है। क्या? Jambu ने चीफ सक्सेना के शौक व विकिरण प्रूफ सुरक्षा किरणों के दायरे में ले लिया। बंटी Zingara के अंदर कैसे पहुँच गया? आपने रोका क्यों नहीं उस पगले बेवकूफ़ लड़के को? उफ, केवल दस सेकंड बाद Zingara के साथ ही बंटी के भी परखच्चे उड़ जाएँगे। नहीं भगवान नहीं, सुषमा के बाद अब बंटी को खोकर ज़िंदा नहीं रह सकेगा Jambu. मेरा बंटी मुझे वापस कर दे भगवान। केवल पाँच सेकेंड। रोंगटे खड़े हो गए सक्सेना के। दो सेकेंड नहीं, आँखें बंद कर ली उसने। बंटी की मौत का भयानक दृश्य नहीं देख सकूँगा मैं। तभी Jambu हैं बंटी। समय खत्म हो चुका है Jambu, लेकिन Zingara Zingara अब ज्वालामुखी नहीं बनेगा अंकल। मैंने Zingara का दिल क्षतिग्रस्त कर दिया है। क्यों Jambu, कैसी रही? उफ बंटी, तूने तो हमारी जान ही ले ले, ले ली थी। तु, तुझे कैसे पता चला कि Zingara का दिल क्षतिग्रस्त करके उसे मैंने ट्रांसमीटर ऑन रखा था Jambu? जब डेमन ने Zingara वाला रहस्य तुम्हें बताया तो वह मैंने भी सुन लिया था। तुमने एक भयानक विनाश होने से बचा लिया बंटी, मुझे तुम पर गर्व है। शाबाश बंटी, तुम अवश्य Jambu का नाम रोशन करोगे। दोस्तों <coughs> अगले अंक में फिर मुलाकात होगी। और हाँ, यह अंक आपको कैसा लगा लिखना ना भूलें। समाप्त। Jambu सीरीज़ का आगामी कॉमिक्स Jambu का जवाब। चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर Jambu की या किसी भी अच्छी सी कॉमिक्स के अच्छे से भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे दोस्तों, ताकि हम आपके लिए इसी तरह अच्छी अच्छी कॉमिक्स और भी अच्छी अच्छी कॉमिक्स अच्छी तरह से आपके लिए अपलोड करते रहें। चलिए मिलते हैं फिर किसी अच्छे से कॉमिक्स के अच्छे से भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद, विदा।